हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे चैनल पे। तो आपके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है जिसमें मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा कि आपको MTech करनी चाहिए या PhD करनी चाहिए। जैसे कि इसके रिगार्डिंग आपका डाउट आ रहा है कि आप MTech में जाएं या PhD में जाएं, या दोनों के क्या फ़ायदे या नुकसान हैं। तो आज मैं इसी बात को डिस्कस करूंगा आपसे, जिससे आपको आइडिया लग सके कि आपको कौन सा फील्ड चुनना चाहिए अगर आप GATE क्वालिफाई हैं तो। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो मैं कहूँ, अगर MTech आप तब जाइए जब आपको IIT का टैग चाहिए, या ये कह सकते हैं आपकी रैंक बहुत ही हाई है। अगर आपकी रैंक बहुत हाई है और आपको IIT का टैग चाहिए तो आप MTech की तरफ जाइए। देन बात करें अगर PhD की, ये क्या हो रहा है बार बार, और अगर मैं बात करूं PhD की तो देखिए PhD आप जाइए जब आप रिसर्च ओरिएंटेड, मतलब आपका माइंड है और आपको लगता है कि आपको मतलब इस लाइन में जाना है असिस्टेंट Professor वाली, तो आप इसमें जा सकते हैं। सेकंड मैं आपको कहूँ तो MTech में देखिए आप तब भी जा सकते हैं, मानो आपको PhD करनी है पर अभी आपको आइडिया नहीं है कि आपको मतलब PhD सच में करनी है या नहीं, मतलब आप पे रिसर्च रिसर्च बैकग्राउंड नहीं है आपका और आपको आइडिया नहीं है रिसर्च कैसे होती है। तो MTech में मैं बताऊँ आपको वन ईयर का कोर्स होता है, वन ईयर का कोर्स क्या, वन ईयर का रिसर्च प्रोग्राम होता है, यानी वन ईयर रिसर्च करनी पड़ती है आपको। तो उससे आपको आइडिया लग जाए कि आपको PhD करनी है नहीं। तो यानी अगर आपको क्लियरिटी नहीं है, not clarity about PhD, तो आप MTech कर सकते हैं। दूसरा देखिए, अगर आपको क्लियर है माइंड में कि आपको PhD ही करनी है तो MTech करने का देखो कोई फ़ायदा नहीं, दो साल आपके दोबारा वेस्ट होंगे। तो अगर आपके थ्री फोर यानी फोर टू फाइव ईयर में PhD आपको लेनी है तो ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन है कि आप PhD की तरफ ही जाएँ। थर्ड ऑप्शन मैं बोलूँ, देखिए MTech में एक और चीज़ है कि MTech में जो आपको फेलोशिप अमाउंट मिलता है वो मैं आपको बता दूँ, वो मिलता है आपको ट्वेल्व थाउजेंड पर मंथ। तो अगर आपको पैसे की प्रॉब्लम नहीं है, यानी क्योंकि स्टाइपेंड आपको कम मिलता है और फीस भी आपकी वही होगी वन लाख के अराउंड, वन लाख पर ईयर, तो आप MTech की तरफ जाइए। पर अगर आपको पैसे की प्रॉब्लम है, स्टाइपेंड आपको ज़्यादा चाहिए, let us suppose आपको पढ़ना भी है पर स्टाइपेंड आपका सही होना चाहिए, तो थर्टी वन थाउजेंड आपको मिलता है PhD में, तो आप PhD की तरफ जाइए। फोर्थ पॉइंट है जो सबसे इम्पॉर्टेंट है, अगर आपको इंडस्ट्री लाइन में जाना है, इंडस्ट्री लाइन में जाना है तो आप MTech की तरफ जाइए। पर मैं आपको ये बता दूं कि इसकी कोई गारंटी नहीं कि IIT से आप PhD करेंगे तो आपको इंडस्ट्री लाइन में जॉब मिल जाएगी। मैं साफ बोल रहा हूं क्योंकि ज़्यादातर केसेस में मैंने ऐसा देखा है कि अच्छी अच्छी IITs में, लाइक IIT Delhi, IIT Roorkee, IIT Kharagpur, इन पे भी आपकी प्लेसमेंट अच्छी नहीं है इंडस्ट्री लेवल पे MTech के लिए, अगर आप chemistry से करते हैं तो। तो इसलिए मैं कहूँगा कि अगर आपका इंडस्ट्री में रुझान है पर आप इसके लिए भी वेट कर सकते हैं कि आप खुद जॉब लेंगे और या कोई कम प्लेसमेंट, कम पैकेज का प्लेसमेंट मिलता है, आप लेने को तैयार है तो आप जाइए। पर हाँ, अगर आपका टीचिंग की तरफ रुझान है, आपको टीचिंग करना है या असिस्टेंट Professor बनना है, तो आप PhD की तरफ जाएं।
फिफ्थ पॉइंट है, आप पूछते हैं कितनी रैंक तक एम टेक में एडमिशन मिल जाता है। तो देखिए एम टेक में बहुत ही कम कंपटीशन होता है, पर सीट्स भी कम होती हैं। सीट्स आपकी एक बैच में मैं बताऊँ ten to fifteen maximum seat होती हैं। तो मैं आपको बताऊँ आपका एम टेक में एडमिशन आपका ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रैंक तक भी आराम से हो जाता है। और इनमें भी आपको बहुत अच्छी आई आई टीज़ मिलती है। आई आई टी गुवाहाटी हो गया, आई आई टी दिल्ली भी आपको मिल सकता है कैटेगरी में अगर आप हैं, आई आई टी रुड़की आपको मिलेगा, आई आई टी खड़गपुर आपको मिल सकता है। तो कहने का मतलब है एम टेक में आपका PhD के कंपैरिजन में आ, आराम से एडमिशन हो जाता है। और PhD में अगर आपको कहीं एडमिशन मानो 500 रैंक पे मिलना है तो एम टेक में वहाँ आपको एडमिशन मिल जाता है फिफ्टीन हंड्रेड या टू थाउजेंड रैंक तक। तो ये मैं आपको एम टेक का बता रहा हूँ। अब नेक्स्ट पॉइंट है, आप ये पूछते हैं कि सर क्या फिर एम टेक के बाद मतलब क्या फ़ायदा है जो हमें होएगा। देखो एडवांटेज एम टेक की ये है जो मैंने आपको ऊपर भी बताया था कि एक तो आपको आई आई टी का टैग मिल जाएगा, आई आई टी का टैग मिल जाएगा, आप तो पे अगर मानो कोई अच्छे इंस्टीट्यूट का टैग नहीं है तो वो मिल जाएगा। सेकंड, आपकी जॉब लग जाएगी पर टीचिंग सेक्टर में ज़्यादा। तो टीचिंग में अगर आपका इंटरेस्ट है तो आप अच्छे अच्छे इंस्टीट्यूट में जा सकते हैं, लाइक आप हो गया एल एन में जा सकते हैं, आप फिजिक्स वाला में जा सकते हैं, आप आकाश में जा सकते हैं, आप फिटजी में जा सकते हैं। तो यहाँ पे आपको ईजिली प्लेसमेंट मिल जाएगी और आपका जो मिनिमम पैकेज होगा वो होगा आपका eight to ten lakh per year. और बहुत बच्चों को मिला भी है, तो इसलिए मैं बता रहा हूँ आपको। यानी एम टेक का एडवांटेज ये, एक तो आपको आई I T का टैग मिल जाएगा और अगर आपको टीचिंग लाइन में जाना है तो कुछ जो आपके आई I T J E और नीट के कोचिंग है वो आपको ईजिली प्लेसमेंट दे देंगे और ईजिली आपको रख लेंगे क्योंकि आपके पास टैग है और आपका easily eight to ten lakh per year का पैकेज लग जाएगा। अब PhD का क्या फ़ायदा है, तो देखिए PhD का फ़ायदा ये है कि अगर आप रिसर्च लाइन में लंबा जाते हैं, आगे तक जाते हैं तो आपको फ़ायदा मिलता है और साथ में आपको Postdoc मिल जाएगी। और साथ में ये जो ऑप्शन है मैंने आपको बताया टीचिंग के, ये भी खुले रहेंगे अगर आप टाइम पे PhD कर लेते हैं और आपकी नॉलेज आप मतलब रेगुलर इन्हेंस करते रहते हैं, बढ़ाते रहते हैं, ग्रूम करते रहते हैं। तो टीचिंग लाइन भी आपके लिए खुली है, सेम आपके लिए भी फिजिक्स वाला, आकाश और फिटजी, ये सब आपके लिए भी खुले हुए हैं। तो ये फ़ायदा है आपका PhD करने का। लास्ट में अगर आपको result बोलूँ तो देखिए फाइनल कंक्लूजन जो मेरा होगा वो मैं बोलूँगा आपको कि देखिए अगर आपको रिसर्च का आइडिया नहीं है और आपको मतलब दो साल में डिग्री चाहिए, कोई अच्छी डिग्री चाहिए जिससे आपको जॉब लग जाए चाहे टीचिंग फील्ड में ही, तो आप एम टेक कर लीजिए। पर हाँ, अगर आपको आइडिया, अब आपको आइडिया है, आपको मतलब आप पे थोड़े ज़्यादा साल हैं, मतलब आप पे इतने ईयर हैं कि आप को दिक्कत नहीं है तीन चार साल तक, तो आप PhD करिए। और PhD मेरे पर्सनल राय में मैं तो PhD को ज़्यादा मोर इंपॉर्टेंस दूंगा एम टेक के, क्योंकि दो इसके ये भी फ़ायदे कि देखो PhD भी आईआईटी से हो जाएगी, टैग तो आपको मिल जाएगा, फेलोशिप आपकी ज़्यादा होगी, ये फ़ायदा है। आईआईटी का टैग है, फेलोशिप आपको ज़्यादा है और आपके लिए और भी रास्ते खुलेंगे। असिस्टेंट Professor की जॉब के लिए आप एलिजिबल हो जाएंगे, जबकि आप एम टेक करेंगे तो नहीं हो सकते। और इंडस्ट्री में भी आप जा सकते हैं अगर आप अच्छी रिसर्च करते हैं तो, क्योंकि देखिए एम टेक में भी अपॉर्चुनिटी अगर कम है तो PhD में भी थोड़ी कम है, पर PhD में उससे ज़्यादा हो सकती है अगर आप मतलब ऑर्गेनिक में या अपनी रिसर्च को जस्टिफाई कर पाते हैं। तो कहने का मतलब है PhD मोर एडवांटेजेस है देन एम टेक। तो ये मेरा मानना है, बाकी आपका जो भी फाइनल डिसीजन होगा आप अपने हिसाब से सही लेंगे मुझे लगता है। बाकी इसके बावजूद कोई भी डाउट आपको हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं या मुझे मेल कर सकते हैं, और मैं अपनी मेल आईडी आपको दे देता हूँ। मेरी मेल आईडी है pradeepr9210@gmail.com। तो आई होप आप आज की वीडियो मेरी पसंद आई होगी आपको। तो आगे ऐसे ही इस चैनल से जुड़ने के लिए चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। Thank you.